हाय दोस्तों, अगर आप ऐसा प्रॉपर्टी देख रहे हैं one and two B H K जहाँ से मेट्रो एंड हाईवे टच हो, ठाणे वेस्ट एरिया है ये, कासड़ बरावली एरिया है, यहाँ से आपको माउंटेन व्यू फ़्लैट मिलता है, साथ ही साथ डी मार्ट, मेट्रो, अगर ये सब आसपास में आप देख रहे हैं, हिंदू लोकेलिटी, पूरा एनवायरनमेंट हो कॉम्प्लेक्स का, तो आज जो प्रॉपर्टी मैं लेके आया हूँ ये बिल्कुल आपके चॉइस से मिलता जुलता है। आइए देखते हैं विहांग ग्रुप का ये प्रोजेक्ट किस तरह से बना रहे हैं। अभी जो मैंने कुछ झलकियाँ देखा है vihang valley फेज़ फोर का, जिसका code name capital of Thane है। मैं हूं विकास बरनवाल, सीपी यानी channel partner of builder and property consultant. एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel property plaza Vikas Baranwal में। हम लोग जीरो परसेंट ब्रोकरेज पे काम करते हैं कस्टमर के लिए। आइए प्रॉपर्टी देखते हैं। अभी टू बी एच के का फ़्लैट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ vihang valley का। आइए देखते हैं कैसा है। यहाँ से टू बी एच के इसका स्टार्ट हो रहा है और आप देखें आपको एल टाइप में इसमें लिविंग एंड डाइनिंग एरिया यानी कि हॉल मिल रहा है। इस तरफ आपको मिल रहा है लिविंग एरिया जहाँ पे आप एल टाइप में सोफ़ा रख सकते हैं, टीवी यूनिट एरिया और विंडो आ रहा है। इसमें बालकनी कंसेप्ट नहीं दिया हुआ है। हॉल की लेंथ इतनी ज़्यादा है कि आप चाहें तो यहाँ पे एक दो फुट के ऊपर एक एक्स्ट्रा विंडो डाल के आप बालकनी अलग से बना सकते हैं। तो नो बालकनी में हमेशा देखें तो आपको हॉल बड़ा मिलता है। एक बार मैं विंडो के साइड से पूरा व्यू दिखाता हूँ। ये मैं विंडो के साइड से आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं साइज हॉल का कितना ज़बरदस्त दिया हुआ है। इस तरफ आपको डाइनिंग का व्यू है। डाइनिंग यहाँ पे भी चार टेबल का रखा हुआ है। आप चाहें तो चार से आठ या छः टेबल का भी डाइनिंग अगर आप रख सकते हैं, अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो। अब चलते हैं अंदर। यहाँ पे इन्होंने एक एक्स्ट्रा स्टोरेज भी रखा हुआ है। अगर आप स्टोरेज ना रखें तो डाइनिंग टेबल आपका बड़ा हो जाता है। हॉल से जब आप आगे बढ़ते हैं तो आपको राइट हैंड साइड पे दिया हुआ है किचन। किचन में गैस प्लेटफॉर्म, सर्विस प्लेटफॉर्म आपको दिया हुआ है और बाहर आपको दिया हुआ है वॉशिंग मशीन के लिए ढाई से तीन फुट का ड्राई बालकनी। इसके बाद स्टार्ट में ही आपको फ्रिज का स्पेस दिया हुआ है किचन में। और आप देखें किचन यहाँ पे इन्होंने वास्तु को बहुत अच्छा ध्यान में रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ लोकेलिटी जो है ज़्यादातर पूरे हिंदू लोकेलिटी के लोग हैं। तो किचन के आगे जब आप आते हैं तो किचन के आगे आने के बाद आपको वॉशरूम दिया हुआ है, कॉमन वॉशरूम। इससे क्या है दोस्तों कि आप ये बात समझ जाएं कि किचन के जस्ट सामने आपको वॉशरूम नहीं आ रहा है, टॉयलेट बाथरूम नहीं आ रहा है, जो वास्तु के हिसाब से जो लोग वास्तु में विश्वास करते हैं उनके लिए ये पॉइंट बहुत वैल्यू रखता है। और अब आप देखें यहाँ से वॉशरूम ख़त्म होने के बाद फिर आगे जब आते हैं आप तो यहाँ पे आपको कॉमन बेडरूम मिल रहा है।
कॉमन बेडरूम की एक ख़ास बात ये देखें कि यहाँ पे जो वार्डरोब है ये दीवार के अंदर है, वॉल से बाहर नहीं है। वॉल से बाहर अगर वार्डरोब रहता है तो दीवार को काफ़ी वो स्पेस ले लेता है, जिससे मूवमेंट में डिस्टर्बेंस आता है। तो ये वॉल के अंदर ही वार्डरोब का स्पेस दिया हुआ है और यहाँ पे आपको मिल रहा है विंडो। इसमें भी नो बालकनी कंसेप्ट है। ये मैं विंडो के साइड से एक बार कवर करके दिखा रहा हूँ। ये हाइट आपको फ़िलहाल ये 11 फुट की है, बट एग्जैक्ट जो आपको मिलेगा 10 फुट की हाइट यहाँ पे मिलेगा। नीचे का स्पेस आप देखें 2 से 3 फुट का मोमेंट मिलता है आपको वार्डरोब और बेड दोनों बनाने के बावजूद भी। अब मैं आपको लेके चल रहा हूँ मास्टर बेडरूम में। इसका मास्टर बेडरूम देखते हैं किस टाइप का है। यहाँ से इसका मास्टर बेडरूम स्टार्ट हो रहा है और मास्टर बेडरूम के साइज़ इसका ह्यूज है। एक छः बाई छः का किंग साइज बेड इन्होंने डाला हुआ है और इस तरफ आप देखें वार्डरोब आपको दीवार के अंदर ही सेट किया हुआ है। करीबन दो से ढाई फुट का डेप्थ रहेगा यहाँ पे, जहाँ पे वार्डरोब बना हुआ है। तो वार्डरोब अगर दीवार के अंदर सेट हो जाता है ना, तो आपको बाहर का पूरा स्पेस फ्री मिल जाता है यूज़ करने के लिए। ये भी देखें नीचे का स्पेस आपको तीन से चार फुट का स्पेस मिल रहा है। इस तरफ तो काफ़ी बड़ा स्पेस मिल रहा है। यहाँ आप चाहें तो एक्स्ट्रा एक टेबल डाल सकते हैं, सोफ़ा रख सकते हैं। इस तरफ आप ड्रेसिंग टेबल, साइड टेबल वगैरह रख सकते हैं। ये बिल्डर ने एक इंटीरियर करके एक आइडिया दिया है किस टाइप आप रख सकते हैं। फिर इसके बाद फ़्लैट लेने के बाद डिपेंड करता है कि आप अपने इंटीरियर डिज़ाइनर से इंटीरियर किस तरह करवाते हैं, बट स्पेस आपको इतना ही ऐसे ही मिलने वाला है। यहाँ पे आपको विंडो मिलेगा फुल साइज। यहाँ से आपको बालकनी कंसेप्ट नहीं है, बट आपको छज्जा यहाँ से दो से ढाई फुट का छज्जा नीचे मिलेगा, जहाँ पे आप चाहें तो बाद में भराई करने के बाद एज ए बालकनी यूज़ कर सकते हैं, अगर बाद में सोसाइटी परमिट करती है तो। इसके बाद ये इसका मास्टर बेडरूम का वॉशरूम है। आप देख लें, पहले इन्होंने बेसिन दिया है, उसके बाद टॉयलेट कमोड दिया हुआ है, उसके बाद फिर बाथ एरिया दिया हुआ है। बाथ एरिया को आप ग्लास डोर से कवर कर सकते हैं ताकि जब आप शावर लें तो पानी के छींटे बाहर ना आए। और अब मैं एक बार आपको अंदर से पूरा टू बी एच के दिखा रहा हूँ किस टाइप का है वो देख लें। तो ये मैंने अभी आपको टू बी एच के दिखाया है, आइए वन बी एच के देखते हैं। यहाँ से इसका वन बी एच के का फ़्लैट स्टार्ट हो रहा है। वन बी एच के में आपको स्क्वायर लिविंग एरिया के मिल रहा है, जो 430 स्क्वायर फुट का जो मैंने बताया है। अब इस तरफ तो आपको मिल रहा है लिविंग एरिया, सोफ़ा और टीवी यूनिट मिल रहा है। और एक बार विंडो आपको इस तरफ आएगा। विंडो में भी आप देखें तो यहाँ पे कुछ छज्जा आएगा। फ़िलहाल तो सैम्पल फ़्लैट के हिसाब से कुछ चीज़ें बनी हुई है, बट यहाँ पे बालकनी नहीं आएगा, यहाँ पे आपको छज्जा आएगा।
एक बार विंडो के साइड से मैं आपको कवर करके दिखा रहा हूँ। इस तरफ इसका डाइनिंग एरिया है और अभी अंदर चलते हैं। और अभी जब लिविंग डाइनिंग से आप अंदर आते हैं तो आपको राइट हैंड साइड पे आपको मिलता है कॉमन वॉशरूम। इसका कॉमन वॉशरूम है। स्टार्ट में बेसिन, कमोड और एंड में इन्होंने बाथ एरिया दिया हुआ है। ये जो डिज़ाइन है ना, ये डिज़ाइन मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है दोस्तों, क्योंकि बाथ एरिया जब लास्ट में रहता है, बहुत सारे डेवलपर को आप देखेंगे कि कमोड लास्ट में दे देते हैं तो वो थोड़ा सा एडजस्ट नहीं होता है। ये देखें तो बहुत परफेक्ट बनाया हुआ है, क्योंकि यहाँ से आप ग्लास डोर डालते हैं तो बाथ के लिए आपको शावर लेने के लिए बिल्कुल परफेक्ट जगह मिल जाता है। यहाँ पे भी इन्होंने वास्तु ध्यान में रखा है। ये टॉयलेट वॉशरूम के बाद जब आप आगे आते हैं तो फिर आपको लेफ्ट हैंड साइड पे किचन दिया हुआ है। एंट्री करते ही स्टार्ट में फ्रिज का स्पेस, उसके बाद सर्विस प्लेटफॉर्म, गैस प्लेटफॉर्म और बाहर आपको वॉशिंग मशीन के लिए जगह दिया हुआ है करीबन ढाई से तीन फुट का। उसके बाद एक बार विंडो के साइड से पूरे किचन का व्यू आप देख लें। और अब इसका मास्टर बेडरूम मैं दिखाता हूँ। जब किचन से आप बाहर निकलते हैं तो यहाँ से इसका मास्टर बेडरूम है। इन्होंने क्या किया है कि नो वेस्ट एरिया बनाया हुआ है। पैसेज भी आप देखें तो बहुत ही नाम मात्र का रखा हुआ है। इसके बाद डायरेक्ट उन्होंने मास्टर बेडरूम दे दिया है। मास्टर बेडरूम में जब आप एंट्री करेंगे, एंट्री करते ही आपको राइट हैंड साइड पे इसका मास्टर बेडरूम का वॉशरूम मिल रहा है। सेम जो कॉमन वॉशरूम का कंसेप्ट है वही इन्होंने यूज़ किया है। स्टार्ट में बेसिन, कमोड और एंड में बाथ एरिया दिया हुआ है। अब एक बार डोर के साइड से मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे भी आपको बाहर नीचे छज्जा रहेगा करीबन दो से तीन फुट का, तो वहाँ पे आप आउटडोर वगैरह एसी का रख सकते हैं। विंडो के साइड से कवर करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आपको तीन डोर का वार्डरोब मिल रहा है। आप देख सकते हैं दो से ढाई फुट डेप्थ है इस वार्डरोब का और ये वॉल के अंदर ही फिट किया हुआ है, जिससे एक्स्ट्रा स्पेस आपका बच जाता है, पूरा का पूरा बेडरूम आपका फ्री हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर उन्होंने टीवी यूनिट और study table, dressing table plus TV unit के लिए कुछ शोकेस बनाए हुए हैं, तो भी करीबन तीन साढ़े तीन फुट का स्पेस आपको मिल रहा है बेडरूम यूज़ करने के लिए। अब मैं अंदर से एक बार व्यू दिखाता हूँ पूरे वन बी एच के flat का किस टाइप का है ये। इसके बाद मैं आपको मॉडल टावर कैसा आएगा वो सब आगे देखते हैं। ये तो मैंने आपको अभी one B H K, two B H K का फ़्लैट दिखाया है किस टाइप का है। अभी मैं vihang valley जो फेज़ वन टू थ्री फोर का पूरा एरिया है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अभी vihang valley के फोर यानी कि जो मैं अभी बात कर रहा हूँ capital of Thane का, उसका आप समझ लें कि ये जो रोड आप देख रहे हैं ये हाईवे से जो आ रहा है कासर बड़ावली के लिए, ये पूरा चार रास्ता है और ये पूरे चौदह एकड़ का इसका लैंड है जहाँ पे ये डेवलप कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे डबल पोडियम पार्किंग है, ये इसका पोडियम है और पोडियम के ऊपर फर्स्ट जो थर्ड फ्लोर से इसका रेसिडेंशियल टावर स्टार्ट होगा और थर्ड फ्लोर पे भी कुछ एम्यूनिटीज़ इन्होंने दिया हुआ है, वो आप देख लें। उसके बाद मैं आपको क्लब हाउस दिखाता हूँ। ये पूरे बिल्डिंग का एलिवेशन है जो आपको बिल्डिंग बनने के बाद मिलेगा, वो उन्होंने मॉडल दिखाया हुआ है। यहाँ से इसकी मेन एंट्रेंस है vihang valley का, जो आप देख सकते हैं विहांग ग्रुप का बोर्ड भी मारा हुआ है। और इसके बाद अभी मैं दिखाता हूँ क्लब हाउस, इनका बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन किया हुआ है राउंड शेप में। इस तरफ टर्फ दिया हुआ है। इनका फर्स्ट फ्लोर पे स्विमिंग पूल रहेगा, करीबन तीन से चार माले का इसका क्लब हाउस डिज़ाइन किया हुआ है। और ये पूरा इसका लैंड रहेगा फोर्टीन एकड़ का। और ये अंदर के साइड से आपको पूरे एलिवेशन रहेगा टावर का, जो 41 यानी कि G plus forty one storey tower रहेगा, बयालीस माले की बिल्डिंग रहेगी। ये इसका सेकंड एंट्री है जो बैक साइड के रोड पे आएगा आपको। अब आइए डिटेल जानते हैं।
Over 4,000 satisfied families with our company. Because we are working with Mumbai best reputed builders with 100 plus team members. We are providing services like your dreams. And we have received 100 awards and certificates with over 15 years of experience and 1200 project reviews on YouTube. The best real estate company, Property Plaza Vikas Barnwal.
अभी जो मैंने प्रोजेक्ट आपको दिखाया है vihang valley, यानी कोड नेम है इसका capital of Thane, उसका कुछ डिटेल आप जान लें। कासर बड़ावली एरिया है ठाणे वेस्ट में, वहाँ पे बना रहे हैं ये। डेवलपर का नाम है Vihang group of company. 30 to 40 year पुरानी कंपनी है। इनके कुछ प्रीवियस प्रोजेक्ट है जो ऑलरेडी ये बना के हैंडओवर कर चुके हैं, जहाँ पे लोग रह रहे हैं, जिसमें Vihang valley phase one, phase two, phase three, phase four में भी एक विंग हैंडओवर किया हुआ है, बाकी का तीन बन रहा है अभी जो बेचने के लिए है। क्लियर टाइटल प्रोजेक्ट है, आप ये देख लें, कहीं से भी आप किसी भी बैंक से आप लोन लेना चाहें इजीली सारे बैंकों से लोन हो जाएगा। 14 एकड़ का लैंड एरिया है इसका, 14 एकड़ का पूरा लैंड है, जिसमें 60% में कंस्ट्रक्शन है, 40% में इसका ओपन एरिया है इस कॉम्प्लेक्स के अंदर और एमिनिटीज़ इसका क्लब हाउस में है, ये इसका क्लब हाउस है, इसके ऊपर रूफटॉप पे भी पूरा एमिनिटीज़ दिया हुआ है। अभी अभी ये जो D two D three tower जो है लॉन्च हुआ है और 41 Storey Tower है। इसमें दो लेवल बेसमेंट है, दो लेवल इसका पोडियम पार्किंग है, उसके ऊपर थर्ड फ्लोर से इसका रेसिडेंशियल टावर स्टार्ट हुआ है। ये इसका रेरा का क्यूआर कोड है। इस क्यूआर कोड के थ्रू आप स्कैन करके समझ सकते हैं कि यहाँ का क्या टाइटल है, क्या डिटेल है, ये सब कुछ इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप समझ सकते हैं। घर बैठे सारा इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। 25,000 स्क्वायर फुट का यानी 25,000 स्क्वायर फुट का इसका क्लब हाउस है। एक फ्लोर पे आठ फ़्लैट, पांच हाई स्पीड लिफ्ट और दो स्टेयरकेस दिया हुआ है। महारेरा के वेबसाइट पे अगर आप विजिट करके देखना चाहते हैं तो इसका महारेरा नंबर है P five one seven triple zero three four one four five. इस महारेरा नंबर के थ्रू भी आप रेरा के वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं प्रोजेक्ट रिलेटेड क्या अप्रूवल मिला हुआ है, कब तक इसका पोजीशन है, क्या इसके साइजेस हैं, तो यहाँ पे जाके आप विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं। हिंदू एंड कॉस्मो लोकेलिटी के लोग हैं, किस टाइप के फ़्लैट है, प्राइसिंग वगैरह कितना रीजनेबल है, क्या है, वो मैं आगे बताता हूँ। कुछ एमिनिटीज़ इसमें समझते हैं कि क्या क्या एमिनिटीज़ आने वाला है। इसमें आपको swimming pool, multipurpose hall, club house, garden and walking path, terrace garden, podium garden, multipurpose court, bicycling parking space, squash court, gymnasium and yoga centre, cabana, spa and salon, cycling jogging track, landscape lawns, family function area, garden gazebo, celestial turf, cricket net, kids play area, library, sit out area, fitness centre, outdoor gym, Zumba and aerobics room, indoor games, game zone and toddlers play area, senior citizen area, indoor squash and badminton court. यहाँ से जो इस प्रोजेक्ट का जो यूएसपी है ना, वो ये है कि यहाँ की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। दो से पाँच मिनट में आप हाईवे पहुँच जाते हैं, मेट्रो पहुँच जाते हैं, पाँच से सात मिनट में आप डी मार्ट पहुँच जाते हैं। व्यू को जैसे ही थर्ड फ्लोर पे आप आते हैं, सामने आपको माउंटेन का व्यू मिल जाता है, संजय गांधी नेशनल पार्क का व्यू मिल जाता है। इस तरफ पूरा आपको ठाणे वेस्ट का सिटी, हाईवे यानी मेट्रो का व्यू मिल जाता है। स्टेशन यहाँ से आधे से पौने घंटे के डिस्टेंस पे है और हाईवे दो से पाँच मिनट के दूरी पे है। मेन रोड टच ये प्रोजेक्ट बन रहा है। स्कूल यहाँ पे seven square academy school, Pratap Sarnaik international school, Euro school, new horizon school, Gyan Ganga college, Muchhala college, AP Shah college, यहाँ सब आसपास में ही है। साथ ही साथ आपको मॉल की बात करूँ, R mall, Viviana mall, hyper city, ये 10 से 15 मिनट का ट्रैवलिंग डिस्टेंस है यहाँ से। 45 टू 1 आवर्स के अंदर आप एयरपोर्ट पहुँच जाते हैं। ये तो मैंने कनेक्टिविटी वगैरह बताया। अब आइए इसका फ़्लैट यहाँ पे वन बी एच के है और टू बी एच के है, दो टाइप के फ़्लैट बना रहे हैं। One B H K, one B H K का जोड़ी फ़्लैट यहाँ पे अवेलेबल है। साथ ही साथ two B H K, one B H K का जोड़ी भी अवेलेबल है। अगर आप बड़ी फैमिली हैं, साथ में रहना चाहते हैं तो जोड़ी फ़्लैट भी आप परचेस कर सकते हैं। Otherwise single one B H K और टू बी एच के आप परचेस कर सकते हैं। वन बी एच के में जो रेरा कारपेट की बात करूं, जिसमें ये 430 स्क्वायर फुट का बना रहे हैं छज्जा और ड्राई बालकनी के साथ, जिसकी प्राइस छप्पन लाख से लेके 60 लाख के बीच में है, यानी कि 56 टू 60 लाख के बीच में है। और 2 बी एच के में ये दो साइज दे रहे हैं, 625 और 719, 625 एंड 719 स्क्वायर फुट, जिसकी प्राइस 75 लाख से 1 करोड़ के बीच में है, यानी 75 लाख टू 1 सी आर के बीच में है। ये जो मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ ना, ये एक प्राइस टेंटेटिव आइडिया दे रहा हूँ। ये प्राइस अच्छा खासा नेगोशिएबल रहेगा। वो आप जिस टाइम पे आएंगे उस टाइम पे क्या अवेलेबिलिटी है, कौन से फ्लोर पे अवेलेबिलिटी है, उसके ऊपर बात होगी। और इसमें अगर एक्स्ट्रा पार्किंग आप लेना चाहें तो 5 लाख का पार्किंग है, चाहे आप बेसमेंट में मिले चाहे पोडियम पे मिले। ये जो मैंने प्राइसिंग आपको बताया है ये सिर्फ फ्लैट कॉस्ट है, इसके ऊपर स्टाम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन वगैरह ये सब आपको अलग से आएगा दोस्तों। ये तो मैंने आपको बता दिया सारा डिटेल vihang valley का। आगे का वीडियो आप जरूर देखें, उसमें मैंने कुछ टेक्निकल प्रोसेस बताया है कि बिल्डर की सेल्स टीम कैसे काम करते हैं, क्या उनकी लागत होती है, कैसे वो अपना प्राइस डिजाइन करते हैं, कैसे मार्केटिंग करते हैं, कैसे क्लोजिंग करते हैं, वो सारा कुछ आप आगे के वीडियो में समझेंगे। वो वीडियो आपको तो हेल्प करेगा ही, आपकी आने वाली जनरेशन को भी हेल्प करेगा। जब भी प्रॉपर्टी खरीदने जाएंगे फ्यूचर में तो वो सारा आइडिया आपको काम आएगा। आप आगे का वीडियो पूरा जरूर देखें। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है ना, मेरे वीडियो से नॉलेज लेने के बाद डायरेक्ट वो डेवलपर के पास चले जाएंगे तो उनका ब्रोकरेज या ऐसा कुछ फीस बच जाएगा। दोस्तों एक बात तो याद रखें, आप ज़्यादा से ज़्यादा जाएंगे ना तो एक या दो फ्लैट लेंगे। हम लोग बिल्डर का साथ जब काम करते हैं तो 100, 250 फ्लैट बेचते हैं। और जब हम डील करते हैं ना स्टार्ट में, जब हम लोग प्रोजेक्ट लॉन्च करते हैं उसी टाइम पे हम लोग डिसाइड कर लेते हैं कि हम लोग 100 फ्लैट बेचेंगे, 200 फ्लैट बेचेंगे या 50 फ्लैट बेचेंगे, तो हमारे कस्टमर को स्पेशली ये होलसेल का प्राइस मिलना है। आप उनको 2 करोड़, 3 करोड़, 5 करोड़ रुपए देंगे, हम लोग उनको 100-150 करोड़ रुपए देंगे। तो हम लोग जो नेगोशिएट उनके साथ कर सकते हैं ना, वो आप नहीं कर सकते दोस्तों। एक बात ध्यान रखिए कि डेवलपर के साथ वैसा हम लोग डील करते हैं होलसेल में, तो उसमें जो हम लोग प्रॉफिट होता है ना, वो डायरेक्ट हम लोग कस्टमर से शेयर करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हम लोग डील करके दें, कस्टमर को भी प्रॉफिट हो, बिल्डर को भी एक मोटा अमाउंट जाए और उसका बेनिफिट हम लोग को भी मिले। तो ये आप याद रखें। साथ ही साथ हमारे जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं, जो एक एक बार में दस दस बीस बीस करोड़ पचास पचास करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो मैं देखा हूं कि वो लोग प्रोफेशनल सीपी यानी एजेंट या एडवाइजर को साथ में लेके ही जाते हैं, भले उन्होंने ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं से भी इंफॉर्मेशन मिला हो, लेकिन जब वो प्रॉपर्टी खरीदने जाते हैं तो एक प्रोफेशनल को साथ में लेके जाते हैं। उन्हें पता होता है कि एक प्रोफेशनल आदमी हमारे साथ में रहेगा तो कभी भी किसी भी मैटर पे वो डिस्कस कर सकता है, समझ सकता है और हमें एडवाइस भी कर सकता है। मेरे काफी सारे ऐसे कस्टमर हैं जो उल्टा पाँच पाँच दस दस लाख रुपए ज्यादा देके आ चुके हैं। उनको प्राइस पता नहीं चलता है। बिल्डर जो प्राइस आपको होर्डिंग बोर्डिंग पे लगाते हैं, ऑनलाइन शो करते हैं या ऑफलाइन होर्डिंग बोर्डिंग पे दिखाते हैं, वो प्राइस नहीं रहता। एक अच्छा खासा उसमें नेगोशिएशन होता है और आपको बॉटम प्राइस नहीं मालूम होता है। बिल्डर जब प्राइस लॉन्च करते हैं उसी टाइम हमारे साथ ओपन कर देते हैं कि मैं इतना रुपये पर स्क्वायर फुट में सेल करूंगा। उसके बाद जब वो होर्डिंग बोर्डिंग लगाते हैं तो बीस बीस तीस तीस परसेंट बढ़ा के प्राइस लगाते हैं। हम लोग जब डील करते हैं तो उनके बॉटम प्राइस में डील करते हैं। हमारे सारे कस्टमर को मैंने पाँच पाँच दस दस लाख रुपया बचाया है एक एक डील में। तो आप कभी भी प्रॉपर्टी लेने जाते हैं ना, तो एक प्रोफेशनल्स के साथ ज़रूर जाएँ, जिसकी एक अच्छी नॉलेज हो, अच्छी पकड़ हो, डेवलपर के साथ उसके इंटरनल रिलेशन हो। साथ ही साथ आपके जो बजट है, आपके बजट में क्या बेस्ट उस एरिया में आने वाला है या उस एरिया में आ रहा है, उतना प्रोजेक्ट का सर्वे भी आपके पास नहीं होता है। एक जो प्रोफेशनल सीपी यानी चैनल पार्टनर होता है, या आप समझ लें तो एक प्रॉपर्टी एडवाइजर या ब्रोकर होता है, उसको वहाँ के आसपास का प्रॉपर एप्रिसिएशन क्या आएगा, डेप्रिसिएशन क्या आएगा, साथ ही साथ प्रोजेक्ट का सर्वे आपको एक या दो प्रोजेक्ट के बारे में मालूम होगा। वो जो सालों से काम कर रहे हैं उनको उस पर्टिकुलर लोकेशन में 20, 30, 50, 100 प्रोजेक्ट जो भी चल रहा है सबका मालूम है। तो वो आपको एक प्रॉपर एडवाइस करेंगे कि यहाँ पे आप लो, ये अच्छा एप्रिसिएशन भी आएगा, साथ ही साथ इसकी वैल्यू सही है। दोस्तों ऐसा मैंने देखा है काफ़ी सारे लोग ज़्यादा ज़्यादा पैसा देखे भी कई बार आ चुके हैं। ऐसा मेरा कई एक्सपीरियंस हो चुका है जो मैं इस वीडियो के जरिए आपको शेयर कर रहा हूँ। बाकी डेवलपर के पास इतना टाइम नहीं होता है, वो भी एक सेल्स टीम लगाता है सेल करने के लिए। बिल्डर के पास आप डायरेक्ट जाके जब विजिट कर लेते हैं ना, तो उसके बाद फिर मेरे कई वीडियो देखने के बाद लोग हमें फ़ोन करते हैं कि विकास जी आपका प्राइस बहुत सस्ता है, बिल्डर का मेरे को जो लोगों ने दिया है वो ज़्यादा महंगा दिया है। दोस्तों बिल्डर के पास एक बार विजिट कर लेते हैं तो आपके नाम से वहाँ पे टैगिंग हो जाती है, उनके सॉफ्टवेयर में आप ऐड हो जाते हैं, उसके बाद कोई भी सीपी या हम कुछ नहीं कर सकते। तो बेहतर है कि जब आप जाएं तो फर्स्ट टाइम हमारे किसी सेल्स पर्सन के साथ में जाएं तो ही हम आपके प्राइसिंग के लिए बात कर पाएंगे, सर्विसेज के लिए बात कर पाएंगे। हम लोग as a channel partner builder के पेरोल पे काम करते हैं। कस्टमर के लिए जीरो परसेंट ब्रोकरेज में हमारी पूरी टीम काम करती है। जो आप हमसे बुकिंग करवाते हैं तो आपको कुछ भी पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। साथ ही साथ होम लोन के लिए भी काम करते हैं, उसमें भी फ्रैंकिंग चार्ज और प्रोसेसिंग चार्ज में भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट करवा के देते हैं। अभी जो मैंने आपको दिखाया है vihang valley फेज़ फोर का जो इन्फॉर्मेशन दिया है वो इतना ही। इस तरह के नए नए प्रोजेक्ट का इन्फॉर्मेशन मैं हमेशा अपने चैनल प्रॉपर्टी प्लाजा विकास बरनवाल पर डालता रहता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन प्रेस करके रखें, जब भी मैं कोई ऐसी प्रॉपर्टी डालूं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। कभी-कभी दोस्तों हमारे पास नए प्रोजेक्ट आते हैं जिसमें स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन डिस्काउंट होता है, कभी-कभी रीसेल की प्रॉपर्टी आती है जो अर्जेंट सेल में आती है तो उसमें भी तीस तीस चालीस चालीस लाख पचास पचास लाख रुपए डिस्काउंट रहता है। साथ ही साथ बैंक ऑक्शन की प्रॉपर्टी आती है जो thirty two forty percent discount पे होती है, जो लोग लोन का ई एम आई नहीं भर पाते हैं, पे नहीं कर पाते हैं, वैसी प्रॉपर्टी भी आती है। तो उस तरह की प्रॉपर्टी भी हमेशा मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ। इसमें फ़ायदा क्या होता है, सेलर जिनको अर्जेंट ज़रूरत होती है पैसों की उनको पैसा मिल जाता है, साथ ही साथ जिनको सस्ते में फ़्लैट चाहिए रहता है उनको फ़्लैट मिल जाता है। तो इस टाइप के जो फ़ायदे की प्रॉपर्टी होती है वो भी मैं डालता हूँ। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करने का बेनिफिट ये होगा कि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसका फ़ायदा ले पाएंगे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।